अगला शब्द है सायन। सायन कहते हैं किसी भी प्रतिष्ठित परिवार के वंशज को। यूजुअली जो उस किसी प्रतिष्ठित परिवार के में जो बच्चे जन्मे होते हैं या यंग जो अडल्ट्स होते हैं उनके, जो आगे चल के उस परिवार की संपत्ति को ग्रहण करेंगे या उसके वारिस हैं जो, उन्हें हम सायन कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल अगर आप देखें तो जो प्रिंस होते हैं, हेयरेसेस होती हैं, या children of a president of a company और कंट्री, या डिक्टेटर्स के जो बच्चे होते हैं जो आ, आ, होते हैं जो आगे चल के रूल करेंगे कंट्री को, वो सब, उन सबको सायन कहते हैं। सायन का एक और मतलब होता है जो पहले से चला आ रहा है, वो है किसी पौधे की नई टहनी या अंकुर। तो यूजुअली नई टहनी का इस्तेमाल ग्राफ्टिंग इन सब में किया जाता है, तो उसे भी हम सायन कहते हैं। तो उससे ही ये परिवार के वंशज वाला मीनिंग भी डिराइव हुआ है कि एक प्रतिष्ठित, जैसे एक बड़े पेड़ में एक नई टहनी आती है तो उसे सायन कहा जाता था, तो उसी से अब बड़े किसी परिवार, प्रतिष्ठित परिवार में जो नए बच्चे होते हैं उन्हें सायन कहा जाता है। तो चलिए इसके सेंटेंसेस देख लेते हैं, एक सेंटेंस देख लेते हैं। Pritesh is is the scion of a very wealthy gold mine owning company. मतलब प्रीतेश एक बहुत धनी सोने की खान के मालिक परिवार के वंशज हैं। तो मुझे आशा है कि आपको सायन का मतलब समझ में आया होगा। स्पेलिंग याद रखिएगा इसकी, S C I O N होती है, लेकिन प्रोनाउंसिएशन सायन होता है, तो ये ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।